नमस्कार दोस्तों, यदि आपके भी चैनल पर दो चार छः आठ इसी तरह से व्यूज आते हैं और आप भी अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो डाल डाल कर थक गए हैं तो आपके लिए यह वीडियो खास है। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको चार ऐसे स्टेप बताएंगे जिससे यदि आप रेगुलर बेस पर फॉलो करते हैं तो आपका भी चैनल तेज़ी से ग्रो होगा, यानी कि आपके चैनल पर व्यूज आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो चलिए जानते हैं वो चार स्टेप कौन सी है। उसके पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, मैं हूं Sujay और आप देख रहे हैं Sujay Infotech. अब तक भी आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिख रही सब्सक्राइब वाली बटन पर क्लिक कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के और सारे लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। सबसे पहला स्टेप, सबसे पहले तो आपको इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि आपको जिन्होंने सब्सक्राइब किया है वह किस तरह के वीडियो देखना चाहता है। एक कहानी के तौर पर समझिए कि मान लीजिए हमने किसी मोहल्ले में अपना नया दुकान खोला और उस मोहल्ले के लोग केवल सेब खाते हैं और हमने जो दुकान खोला, हम अपने दुकान पर केला बेच रहे हैं, तो क्या वो लोग हमारे केला को खरीदेंगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि वो लोगों का पसंद सेब है। यदि हम अपने दुकान पर सेब बेचेंगे तो निश्चित उस मोहल्ले के लोग हमारे सेब को खरीदेंगे। सेम प्रोसेस यही है। यदि आपको इस बात की पता चल जाए कि आपका व्यूअर, आपका सब्सक्राइबर किस तरह के वीडियोज़ देखना पसंद करते हैं और उस टॉपिक से रिलेटेड यदि आप वीडियो बनाते हैं तो आपके चैनल पर व्यूज आने लगेंगे और आपका चैनल तेज़ी से ग्रो होगा। तो सबसे पहली बात यह है कि आप ये कैसे जान सकते हैं कि आपके सब्सक्राइबर किस तरह के वीडियो देखना चाहते हैं। तो चलिए जानते हैं कि आप अपने सब्सक्राइबर का मूड कैसे पता कर सकते हैं। तो इसके लिए खुशी की बात यह है कि यह सारे फीचर आपके यूट्यूब एप्लीकेशन में ही दी गई है, यानी कि यूट्यूब के वाई टू स्टूडियो एप्लीकेशन में दी गई है, जहां से आप ये पता लगा सकते हैं। तो सिंपल इसे जानने के लिए सबसे पहले जाए अपने यूट्यूब स्टूडियो एप्लीकेशन में या यूट्यूब डेस्कटॉप में पर ब्राउज़र मोड में ओपन करें। उसके बाद आपको इस एनालिटिक्स वाली ऑप्शन पे क्लिक करनी है। एनालिटिक्स पर क्लिक करने के बाद टॉप में आप देखेंगे तो बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसी में एक सेक्शन है ऑडियंस का, तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर दो टाइप के आपको हिंट्स मिल जाती है, जहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि other video that your audience watch, यानी कि जो हमारा ऑडियंस है वो कुछ इस तरह के और सारे वीडियोज़ को देख रहे हैं। अब आप ही बताइए, हमारा जो ऑडियंस यानी कि हमारा जो सब्सक्राइबर है इस तरह के वीडियो दूसरे के चैनल पर देख रहा है और ठीक ठीक यही वीडियो हम अपने चैनल पर बनाएंगे तो भाई वो क्यों नहीं देखेगा? वही सामान हमारे दुकान में मिल रहा है तो क्यों नहीं लेगा? तो सिंपल आपको कुछ नहीं करना, ये जो आप वीडियो देख रहे हैं जहाँ जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है how to make a professional educational video, how to get more subscriber, 2022 में चैनल रॉकेट की तरह ग्रो कैसे करें, इस तरह के जो टॉपिक है सेम आपको इसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो बनानी है। यहाँ पर आपको दूसरा हिंट्स भी मिल जाता है जहाँ पर लिखा हुआ है कि other channel that your audience watch, यानी कि जो हमारा सब्सक्राइबर है वो कुछ इस तरह के चैनल को देख रहा है। तो आप क्या करेंगे कि इन सभी चैनल पर जाएंगे, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आपके यूट्यूब ऐप में ओपन हो जाएगा और सिंपल देखेंगे कि इस चैनल पर किस तरह के वीडियो अपलोड किए गए हैं, तो उसी तरह के वीडियो आपको बता बनाना है। ये मेरा पहला स्टेप था।
तो दोस्तों स्टेप वन में आपने इस बात को जाना कि हमारा जो सब्सक्राइबर है वह किस तरह के वीडियो देखना चाहता है। स्टेप टू, थ्री और फोर ये एसईओ पर बेस है, यानी कि आप अपने यूट्यूब वीडियोज़ में टैग डिस्क्रिप्शन कैसे लगा सकते हैं ताकि आपका वीडियो रैंक करे। तो सिंपल जो अगला स्टेप है यानी कि दूसरा, इसमें आपको अपने वीडियो अपलोड करने से पहले सबसे पहले तो आपको वहाँ पर पता चल जाता है कि कैसे वीडियो बनाना है, उस तरह के वीडियो आप बना लीजिए। उसके बाद अपलोड करने से पहले आपको आना है यूट्यूब पर, जैसा कि हम यहाँ यूट्यूब पर हैं, और आपको सर्च करना है जिस भी टॉपिक के वीडियो आपने बनाया है, जैसा कि वहाँ पर था how to make educational video. तो सिंपल आपको यहाँ पर अपने टॉपिक को सर्च करना है, जैसा कि हमने यहाँ से सर्च कर ले रहे हैं how to make educational video. तो हमने इस टॉपिक को सिंपल आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर सजेस्ट में बहुत सारे कीवर्ड आ रहे हैं। तो आपको कुछ नहीं करना, इन सभी कीवर्ड को एक कॉपी पर लिख लेना है, अन्यथा इसे कॉपी कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में इस तरह के कॉपी का ऑप्शन दिया गया है तो सिंपल आप इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे और डन पर क्लिक करके यहाँ से आप इसे स्ट्रेक करके कॉपी भी कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में इस तरह के ऑप्शन नहीं है तो आप इसे मैन्युअली अपने पेज पर कहीं लिख लें। उसके बाद लिखने के बाद इसे सेव कर ले अपने एक नोट पैड में, जैसा कि हम यहाँ से सेव कर लेते हैं अपने फ़ोन के नोट पैड में। तो सिंपल आपको कुछ नहीं करना, अपने नोट पैड में जो भी वहाँ पर शो कर रहा था टेक्स्ट उसे आपको सेव कर लेना है। सेव करने के बाद अब आपको क्या करना है, सीधे आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। पहला काम यह है सर्च करना। देखिए दूसरा स्टेप यह था केवल आपको उसको कॉपी कर लेना है जो भी यहाँ पर सर्च में आ रहा था, इसे आपको कॉपी कर लेना है। तीसरा स्टेप यह है कि आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद यहाँ पर टॉप में थ्री डॉट आपको देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फिल्टर पर क्लिक करना है। फिल्टर पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, शॉर्ट बाय जो लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको views काउंट कर देना है। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है कि अपलोड डेट, इस पर आपको क्लिक कर देना है, this month या this week भी रख सकते हैं। इसका मतलब यह है कि हम भी जो भी वीडियो का एसईओ सर्च करेंगे यहाँ से, सबसे पहले हम यह पता लगाएंगे यूट्यूब पर कि इस टॉपिक से रिलेटेड कौन सारे वीडियो अभी अपलोड किए गए हैं और सबसे ज़्यादा views किस वीडियो पर है, यानी कि इस टॉपिक से रिलेटेड जितने सारे वीडियो एक महीने में लोड किए गए हैं उसमें सबसे ज़्यादा views वाला वीडियो कौन है, ये हम यहाँ से फाइंड आउट करेंगे। उसके बाद सिंपल आपको इस अप्लाई पर क्लिक करना है। अप्लाई पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वीडियो आएंगे जो कि टॉप में आप देख सकते हैं दो पॉइंट नाइन मिलियन इस पर views है। तो यह वीडियो है जो कि पिछले एक महीना में लोड किया गया है और सबसे अधिक views है। तो सिंपल आपको कुछ नहीं करना, इस थ्री डॉट पर क्लिक करना है, उसके बाद शेयर पर क्लिक करना है और इसका लिंक आपको कॉपी कर लेना है। लिंक कॉपी करने के बाद अब हमें क्या करना है, इस वीडियो का टैग फाइंड आउट करना है। तो टैग फाइंड आउट करने के लिए एक बहुत अच्छा वेबसाइट है, आएंगे आप गूगल पर और सिंपल सर्च करेंगे यूट्यूब टैग फाइंडर। जैसे ही आप सर्च करेंगे यूट्यूब टैग फाइंडर तो आपके सामने ये जो दूसरे नंबर का वेबसाइट दिखेगा, इस पर आपको आ जाना है। ये मेरा तीसरा स्टेप है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ये तीसरा स्टेप है। उसके बाद सिंपल आपको यहाँ पर जो भी यूआरएल कॉपी किया गया उसे आपको पेस्ट कर देना है और स्टेक टैग पर क्लिक करना है। स्टेक टैग पर क्लिक करने के बाद सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पर सेलेक्ट ऑल कर लेना है। उसके बाद कॉपी कर लेना है, यहाँ से कॉपी सिलेक्टेड कॉपी कर लेना है। उसके बाद फिर से आपको कॉपी करने के बाद इसे अपने नोट पैड में जहाँ पर उसको सेव किया था उसे आपको यहाँ पर सेव कर देना है। तो चलिए हम इसे यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं, यानी कि सेव कर देते हैं। तो हमने यहाँ पर भी इसे सेव कर दिया। ये मेरा तीसरा स्टेप था। उसके बाद आप यानी कि चौथे स्टेप में आप आए फिर से गूगल पर और सर्च करें रैपिडो टैग। ये एक ऐसा वेबसाइट है जिसके माध्यम से आप अपने वीडियो का जो पॉपुलर टैग है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। उसके बाद आए इस वेबसाइट पर और सिंपल यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आप अपने वीडियो का जिस तरह टाइटल आप डालेंगे वही टाइटल यहाँ पर पेस्ट कर देना है, यानी कि लिख देना है। तो जैसा कि हम यहाँ से लिख देते हैं how to make educational video. तो जैसा कि आपने देखा हमने तीनों जगह यही टॉपिक लिखा, how to make, वहाँ से पॉपुलर वीडियो फाइंड आउट किया, वहाँ से उसका टैग निकाला, उसके बाद यहाँ पर भी हमने वहीं लिख कर इसका टैग निकाला। उसके बाद सिंपल नीचे स्क्रॉल करेंगे तो कॉपी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से आप जाएंगे अपने मोबाइल फ़ोन के जो नोट पैड है जहाँ पर आपने इन सारी को कॉपी कर रखा है, पेस्ट कर रखा है, लिख रखा है वहाँ पर, उसके बाद पेस्ट कर देंगे, सॉरी पेस्ट कर देंगे। और पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, ये तो हमने पूरा यहाँ से डेटा जो कुछ भी हमें एसईओ में करना था उसका जो लिंक सॉरी उसका जो टैग था और जो क्या कहा जाता है डिस्क्रिप्शन में था वो हमने फाइंड आउट कर दिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ से ऑल सेलेक्ट करके आपको इसे कॉपी कर लेना है। और कॉपी करने के बाद आपको अपने वीडियो को अपलोड करनी है यूट्यूब पर अनलिस्टेड या प्राइवेट मोड में। उसके बाद आपको क्या करना है, आना है अपने यूट्यूब स्टूडियो में। फ़िलहाल तो हमने कोई वीडियो अपलोड कर नहीं रखा है, हम अपने पहले के ही वीडियो है उसी पर आपको दिखाते हैं। उसके बाद क्या करना है, इस वाले वीडियो पर जो भी आप अपलोड किए रहेंगे टॉप में आपको दिखेगा, वहाँ पर आना है। उसके बाद एडिट वाली ऑप्शन पर क्लिक करनी है। उसके बाद यहाँ से आपको आना है टैग में सबसे पहले, और टैग में आपको अपना जो कुछ भी वहाँ से कॉपी किए हैं आप यहाँ पर लिख देंगे। आपको बता दें कि टैग में केवल 500 वर्ड ही एडजस्ट होता है, यानी कि 500 वर्ड में ही लिखना पड़ता है। तो आप अपने हिसाब से एजुकेशन से रिलेटेड जो वहाँ पर कीवर्ड है उन कीवर्ड को आप यहाँ पर लिख देंगे टॉपिक वाइज, और लास्ट में कोमा लगा देंगे तो आपका भी कुछ इस तरीके से टैग ऐड हो जाएगा। उसके बाद आना है आपको डिस्क्रिप्शन में, और डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर सभी को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है और सब के अंत में आपको कोमा लगा देना है। कुछ इस तरीके से आपको एडजस्ट कर देना है। जैसे कि ये है तो आपको ये नहीं रखना है कि सब एक ही में ही लिखा गया हो, इस तरीके से नहीं, सबको आपको एक एक लाइन में करके सबके लास्ट में कोमा लगा देना है।
उसके बाद अपने वीडियो को सिंपल सेव कर देना है और सेव करने के बाद ये सारी प्रोसेस करने के बाद आप अपने यूट्यूब चैनल का यदि आपका मोनेटाइजेशन ऑन है तो मोनेटाइजेशन ऑन कर दीजिए। उसके बाद आप अपने वीडियो को पब्लिश कीजिए। आशा दिलाते हैं कि यदि आप इस तरह से करते हैं तो आपके भी चैनल पर और आपके वीडियोस पर बहुत सारा व्यूज आएगा और आपका चैनल तेज़ी से ग्रो होगा।